हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं फ्रेंड्स आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स आज हम इकोनॉमिक्स की आपकी एनसीईआरटी की जो सॉल्यूशन सीरीज़ है वो स्टार्ट करने जा रहे हैं, ठीक है। तो उसका जो चैप्टर वन है the story of village Palampur, वो आज हम सबसे पहले टेक ओवर लेंगे। बेसिकली इसमें जो फ्रेंड्स आपके दो तरीके के क्वेश्चंस होते हैं, इन टेक्स्ट के क्वेश्चंस एंड then exercises, वो हम डील करेंगे, ठीक है ना। उसी तरीके से फ्रेंड्स इसमें आपके फोर चैप्टर्स हैं, हम चारों के चैप्टर्स को डिस्कस करते हुए चलेंगे। अगर वीडियो लंबी होगी तो फ्रेंड्स हम इसका सेपरेट पार्ट ले आएंगे और नहीं तो ये कंबाइंड रहेगा। ओके, चलिए तो फ्रेंड्स सबसे पहले क्वेश्चंस के साथ स्टार्ट कर लेते हैं, ठीक है ना, जिसमें आप लोगों को थोड़ा सा कुछ इश्यूज आता है। तो बेसिकली हमारे को फ्रेंड्स एक ये डेटा दे रखा है, production of pulses and wheat, ठीक है ना। 1965 से लेकर 2018 तक हमारे को डेटा दे रखा है। तो आ, उसको ध्यान में रखते हुए अब हमारे को कुछ क्वेश्चंस पूछे हुए हैं। Let's discuss what is the difference between multiple cropping and modern farming method. तो फ्रेंड्स बेसिकली क्या होता है मल्टीपल क्रॉपिंग का मतलब क्या होता है, जब आप एक पीस ऑफ लैंड पे, ठीक है ना, क्या करते हैं आप एक से ज़्यादा क्रॉप्स उगाते हैं, उसको हम क्या बोल देते हैं, मल्टीपल क्रॉपिंग, ठीक है ना। पहली चीज़ ये हो गई। दूसरी चीज़ क्या होती है, ये एक तरीके का एक बहुत ही आसान तरीका, कॉमन वे भी बोल सकते हैं आप, जिससे क्या होता है हम प्रोडक्शन को इंक्रीज कर सकते हैं, ठीक है ना। चलिए, और आपने देखा भी होगा फ्रेंड्स, अगर आप लोगों ने ये पालमपुर विलेज जो, जो कि एक हाइपोथेटिकल विलेज बनाया हुआ है कि उसमें किस तरीके से इलेक्ट्रिसिटी आने के बाद किस हद तक आपने जो प्रोडक्शन वगैरह को है सबको इंक्रीज़ किया था। अब बात कर लेते हैं modern farming method. Modern farming method क्या होता है फ्रेंड्स, जब आप, आप नए नए मेथड्स लगाते हैं, जैसे H Y V V seeds के बारे में आपने सुना होगा, हाई यील्ड वैरायटी सीड्स, ठीक है ना, केमिकल फर्टिलाइजर्स के बारे में आपने सुना होगा, पेस्टिसाइड्स के बारे में आपने सुना होगा, इरिगेशन मेथड्स के बारे में आपने सुना होगा। ये बेसिकली कब एसोसिएट हुए थे, जब हमारी 1960 के आसपास जो हमारी ग्रीन रेवोल्यूशन आई थी, उससे सारी ये चीज़ें रिलेट करती हैं, ठीक है। चलिए फिर क्या पूछता है, the following table shows the production of wheat and pulses in India after the green revolution in units of million tons. Plot this on a graph. Was the green revolution equally successful for both the crops? Discuss, ठीक है ना। तो वो जानना चाहता है कि क्या ये जो ग्रीन रेवोल्यूशन है ये सबके लिए सक्सेसफुल रही थी या फिर सिर्फ वीट के लिए। तो फ्रेंड्स कुछ डेटा से स्पेसिफिक अगर हम देखकर बात करें तो ज़्यादा स्पेसिफिक रहेंगे, ठीक है। चलिए ये हमारा डेटा आ गया सारा, ठीक है। तो अगर हम डेटा को देखें फ्रेंड्स क्लियरली कि भाई जो 1965 से लेकर 66 की अगर हम बात करें तो पल्सेस हमारे पास 10 मिलियन टन थी और जबकि वीट भी हमारे पास 10 मिलियन टन थी, ठीक है ना। बट अगर हम उसके बाद अगर हम देखते हैं तो क्या देखते हैं फ्रेंड्स कि जो पल्सेस हैं वो तो सिर्फ 24 मिलियन टन ही बन रही है, पर जबकि वीट को हमने कितना प्रोड्यूस करना शुरू कर दिया, 97 मिलियन टन्स। तो इसका क्या मतलब हुआ फ्रेंड्स, इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि भाई इक्वली जो ग्रीन रेवोल्यूशन का इफेक्ट है वो इक्वल नहीं पड़ा, ठीक है ना। पल्सेस पे वो कम पड़ा बट वीट पर वो ज़्यादा पड़ा, ठीक है। चलिए इस तरीके से इंटरप्रिटेशन करने से फ्रेंड्स समझ में आती है हमारे को diagrams. What is the working capital required by the farmer using modern farming methods, कि जो अगर एक मॉडर्न फार्मिंग मेथड यूज़ कर रहा है फार्मर तो उसको वर्किंग कैपिटल किस चीज़ के लिए रिक्वायर्ड होगी। तो फ्रेंड्स मैंने आपको बताया एच why we seeds वो लेता है, केमिकल फर्टिलाइजर, पेस्टिसाइड, इरीगेशन और जो फार्मर्स वगैरह हैं या जो भी लेबर उसने रख रखे हैं उसकी वेजेस के लिए उसको ये सब अमाउंट जो खर्च करना पड़ता है उसके लिए वो क्या करता है, वर्किंग कैपिटल को उसको उतना वर्किंग कैपिटल चाहिए होता है। वर्किंग कैपिटल का मतलब हो गया एक तरीके से आपको उतना पैसा चाहिए, ठीक है ना, ऑन इनिशियल बेसिस पर। चलिए ठीक है, चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, modern farming methods require the farmer to start with more cash than before. तो मतलब ये कहना चाहता है कि भाई अगर एक मॉडर्न फार्मिंग मेथड लगाता है फार्मर तो उसको एक तरीके से ज़्यादा कैश चाहिए, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स बेसिकली देखिए ये तो इनपुट्स है, ठीक है ना, फर्टिलाइजर्स हो गए आपके, पेस्टिसाइड्स, ट्रैक्टर्स, थ्रेशर्स, ठीक है ना। तो ये सब क्या है, एक तरीके से मैन्युफैक्चरिंग में एक तरीके से इंडस्ट्री में काम आते हैं, ठीक है ना। तो अगर आप उसको नहीं लगाएंगे तो कहीं ना कहीं आप उसका प्रोडक्शन नहीं कर पाएंगे, ठीक है ना। क्योंकि अगर आप ट्रेडिशनल मेथड से ही करते हैं तो फिर आपका जो आउटपुट होता है वो कम होता है, अगर आप न्यू मेथड्स लगाते हैं तो फिर आपका जो आउटपुट है वो इंक्रीज हो जाता है, ठीक है ना। तो इसीलिए ही वो मॉडर्न फार्मिंग मेथड्स के लिए बात करता है। और उसमें हाँ ये मान सकते हैं कि भाई अगर आपको इनिशियली कैश चाहिए बट उसका फिर आपको बेटर आउटपुट मिलता है और बेटर आपका प्रॉफिट हो जाता है, ठीक है ना। चलिए तो ये मान सकते हैं कि हाँ भाई जब मॉडर्न फार्मिंग मेथड में आपको ज़्यादा कैश चाहिए होता है बजाय ट्रेडिशनल फार्मिंग मेथड्स के, ठीक है। चलिए उसके बाद क्या कहता है फ्रेंड्स, कहता है after reading the following reports from a newspaper magazines write a letter to the agriculture minister in your own words. आपको अपने शब्दों में लिखना है, किसको, एक एग्रीकल्चर मिनिस्टर को लेटर लिखना है। तो आप क्या लिखेंगे फ्रेंड्स, इस तरीके से आपको मैं एक आइडिया बता देता हूँ कि भाई ऑनेबल एग्रीकल्चर मिनिस्टर, ठीक है, पूरा पूरा लिख देंगे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, ठीक है, फिर न्यू दिल्ली लिखेंगे यहाँ पर आप, यहाँ पर आप अपनी डेट डाल देंगे। उसके बाद फिर आप क्या करेंगे, जब डेट के नीचे ही आप एक तरीके से यहाँ पर डेट हो गई, उसके बाद अपना सब्जेक्ट लिखेंगे कि भाई आपका क्या इशू है। उसके बाद सर या मैडम, भाई हो सकती है एग्रीकल्चर मिनिस्टर आपकी कोई लेडी हो, तो फिर आप यहाँ से फिर शुरू करेंगे कि भाई I want to draw your attention toward the harm cause due to due to the cost due to the chemical fertilizers, ठीक है ना। फिर इस तरीके से आप लिखकर सारी बातें जो भी है आपको कहना है कि भाई अच्छा अब इसमें आप क्या बातें करेंगे ये मैं आपको बता देता हूँ कि भाई देखिए केमिकल फर्टिलाइजर्स के यूज़ से जो हमारी लैंड की फर्टिलिटी है वो कम हो रही है, ठीक है ना। कहीं ना कहीं जब ये सॉइल से निकल जाता है तो ये लेक्स में चला जाता है, ठीक है ना, ग्राउंड वाटर में चला जाता है, रिवर्स में चला जाता है, तो ये कहीं ना कहीं उस वाटर को भी पॉल्यूट कर रहा है। आप ये सारी बातें लिख सकते हैं, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप बता सकते हैं कि भाई कॉस्ट ऑफ कहीं ना कहीं कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन भी कहीं ना कहीं हमारी इंक्रीज़ हो गई है इसकी वजह से। तो बस आप ये सारी चीज़ें लिखकर उसके बाद एंड में क्या कर सकते हैं, लास्ट में लिख सकते हैं I request you to consider this matter seriously, yours Faithfully mister X Y Z, जो भी आपका नाम होगा, ठीक है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स मैंने आपको एक आइडिया दे दिया, आप इस तरीके से कैरी आउट कर सकते हैं, ठीक है ना। अब आपको कोई इशू नहीं आना चाहिए और यही बातें इस तरीके से यहाँ पर लिखी हुई है, आप उसको थोड़ा सा हेल्प करके अपनी लैंग्वेजेस में अच्छे से बनाकर लिख सकते हैं, ठीक है ना। चलिए अब उसके बाद हम फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं आपका। आ, क्या कहता है नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, हाँ एक सेकेंड, हाँ आ, क्या कहता है कि भाई why are farm labourers like Dala and Ramkali poor, कि भाई दो तरीके के फार्म लेबर्स हैं, ये क्यों पुअर हैं? क्योंकि फ्रेंड्स बहुत सारे रीज़न हैं यहाँ पर। अगर आपने ये सारी स्टोरी सुनी होगी तो बेसिकली फ्रेंड्स क्या होता है, सीजनल एम्प्लॉयमेंट है, ठीक है ना। अभी मैं आपको एक बेसिक बेसिक आइडिया दे रहा हूँ, उसके बाद हम इसको थोड़ा सा डिटेल में भी डिस्कस कर लेंगे। हैं, सीजनल एम्प्लॉयमेंट पहला रीज़न हो गया, लो वेजेस दूसरा रीज़न हो गया, तीसरा रीज़न क्या हो सकता है, आप ये कह सकते हैं ये अनऑर्गेनाइज सेक्टर में काम कर रहे हैं, और चौथा क्या हो गया, एक तरीके से इनडेटेडनेस बोल सकते हैं इसको, मतलब कि इन लोगों के ऊपर पहले से ही क्या होता है, कर्ज होता है। अब हम एक एक करके इन चीज़ों को थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहली बात है फ्रेंड्स क्या, सीजनल एम्प्लॉयमेंट, मतलब कि भाई जब ये लोग एक तरीके से ये फार्म लेबरर्स हैं, ठीक है ना, तो इनके पास क्या होता है फ्रेंड्स, कंटिन्यूस वर्क नहीं मिलता है इनको। अब जब कंटिन्यूस वर्क नहीं मिलता है तो इसकी वजह से क्या होता है इनको कि भाई मान लीजिए इनको साल में 200 दिन का एम्प्लॉयमेंट मिला, साल में हमारे 365 दिन होते हैं, तो भाई फिर 165 दिन को ये क्या करेंगे, तो कहीं ना कहीं ये सारी चीज़ें देखी जाती हैं, ठीक है ना। और फिर मान लीजिए लो वेजेस, लो वेजेस का मतलब क्या हो गया कि फ्रेंड्स जैसे कि मान लो गवर्नमेंट ने फिक्स किया हुआ है कि भैया आपको तीन सौ रुपये मिल जाएँगे मिनिमम, ठीक है ना, बट इनको जो एक तरीके से जो ओनर होता है वो कहता है कि भैया हम तो आपको डेढ़ सौ रुपये ही देंगे, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं इनका, और ये पुअर हैं इसलिए कहीं ना कहीं इनका वहाँ पर भी एक्सप्लोइटेशन होता है, ठीक है जी। चलिए फिर अनऑर्गेनाइज की मैं बात कर रहा था फ्रेंड्स, जैसे अनऑर्गेनाइज का मतलब क्या हो गया, ये इलिटरेट होते हैं फ्रेंड्स, जनरली इलिटरेट होते हैं, इग्नोरेंट होते हैं, इनको अपने कुछ स्कीम्स के बारे में नहीं जानकारी होती जो गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है, अनऑर्गेनाइज्ड होते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है कि ये जो लैंड का ओनर होता है उससे अच्छे से नेगोशिएट नहीं कर पाते, अच्छी पोजीशन में नहीं होते कि वो बार्गेन कर पाएँ, ठीक है ना। चलिए फिर इंडेटेडनेस की जो मैंने आपको बताई कि भाई इन्होंने इतना सारा उधार लिया हुआ होता है लोगों से कि इसलिए इनको जो मनी लेंडर होता है उसी की ज़मीन पर इनको काम करना पड़ता है सस्ते वेजेस पर, ठीक है ना। तो ऐसी ऐसी चीज़ जो भी फ्रेंड्स विलेजेस से बिलोंग करते होंगे जो इन, इस वीडियो को देख रहे हैं, आप लोग ये बिल्कुल समझ सकते हैं कि क्या ये बात बिल्कुल ठीक है या नहीं, ठीक है जी। चलिए फिर एक फ्रेंड्स आपको दे रखा है Gosaipur and Majauli are two villages in the north Bihar. Out of total 850 households in the two villages, there are more than 250 men who are employed in rural Punjab, Haryana और in Delhi, Mumbai, Surat, Hyderabad और Nagpur. Such migration is common in most villages across India. Why do people migrate? अब आपको ये बताना है कि भाई ऐसे लोग पीपल माइग्रेट करते क्यों हैं, पहली चीज़। Can you describe based on your imagination the work that migrants of Gosaipur and Majuli might to do at the place of destination. अच्छा, अब जब वो माइग्रेंट्स का काम करते हैं तो उसके बाद वो उस जगहों पर किस तरीके का काम करते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसको भी हम डिस्कस कर लेते हैं। कहते हैं कि भाई देखिए, जो भी एक पर्सन दूसरी वन स्टेट से दूसरी स्टेट पर जाता है तो वो क्यों जाता है फ्रेंड्स, क्योंकि उसको क्या चाहिए होती है, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज चाहिए होती है, जिससे कि वो अपनी इनकम को इंक्रीज़ कर सके, ठीक है ना। अच्छा, अब वो ये जानना चाह रहे हैं कि भाई वो किस तरीके का काम करते हैं, तो बेसिकली फ्रेंड्स वो देखिए वो लेबरर्स का काम कर सकते हैं, वहाँ पर डेली वेजेस पे रिक्शा चला सकते हैं, ठीक है ना, सामान उठा सकते हैं, कुली बन सकते हैं, वो इस तरीके के डिफरेंट डिफरेंट काम वो कर कर चलते हैं टू इंक्रीज their income, ठीक है जी। चलिए, तो फ्रेंड्स इसी के साथ हमारा ये सब कंप्लीट हो जाता है। अब हम कुछ एक्सरसाइज हैं जो डील कर लेते हैं, ठीक है ना। ऑलमोस्ट अच्छा थर्टीन फोर्टीन क्वेश्चंस हैं, कोई बात नहीं, आ, मैं टाइम देख लेता हूँ एक बार, ठीक है फ्रेंड, इसी में ही कवर्ड हो जाएगा, कोई ऐसा हमारे पास इशू नहीं है, ठीक है ना। सिंपल सिंपल से कुछ क्वेश्चंस हैं हमारे पास। बोलता है क्या, every village in India is surveyed once in ten years during the census and some of the details are prescribed in the following format. Fill up the following based on information on Palampur. कहता है लोकेशन बताइए। तो फ्रेंड्स ये बेसिकली अगर अब आपने स्टोरीज पढ़ी होंगी तो आपको समझ में आएगा कि भाई थ्री किलोमीटर है रायगंज से, ठीक है ना, आप ये बता सकते हैं उसको। और ये कहाँ पे पड़ता है, वेस्ट यूपी पर पड़ता है। टोटल एरिया कितना है इसमें, टोटल एरिया है आपका 226 हेक्टेयर, ठीक है ना। अब ये फ्रेंड्स मैंने पढ़ रखा है इसलिए मैं आपको ये सब चीज़ें समझा पा रहा हूँ। अगर आप स्टोरी को सारी एक बार बुक को पढ़कर अगर आप ये समझेंगे तो भी अच्छी बात है, और अगर नहीं तो आप इनके आंसर्स ये लिख सकते हैं। उसके बाद मेरे कहने से आप प्लीज़ एक बार स्टोरी को रीड करिएगा, वो आपको अच्छे से समझ में भी आएगी और आपको इंटरेस्ट भी क्रिएट होगा। Economics is a very interesting subject friends, ठीक है ना, तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। फिर उसके बाद कहता है लैंड यूज़, कितनी हम लैंड यूज़ कर पा रहे हैं। तो फ्रेंड्स जो इरीगेटेड थी वो कितनी थी आपकी 200 हेक्टेयर, और अनइरीगेटेड कुछ भी नहीं थी, जबकि और जो एक तरीके से हमने एरिया कवर कर रखा था पॉन्ड से रोड से, तो वो कितना था हमारा 26 हेक्टेयर। इसी कारण हमारा 200 और प्लस 26 हेक्टेयर कितना हो जाता था, 226 हेक्टेयर हो जाता था, ठीक है ना। वो यहाँ पर आपको कवर भी कर रखा है, दे भी रखा है, ठीक है ना। चलिए फिर कहता है किस तरीके की फैसिलिटीज़ अवेलेबल है पालमपुर विलेज में, क्या एजुकेशन की फैसिलिटी अवेलेबल है? Yes friend, two primary schools थे और एक हाई स्कूल था। मेडिकल में एक गवर्नमेंट प्राइमरी हेल्थ सेंटर था और एक प्राइवेट डिस्पेंसरी थी, ठीक है ना। तो इसको आप वन प्लस वन भी ऐसे भी लिख सकते हैं।
दूसरा मार्केट, मार्केट की अगर हम बात करें तो मार्केट फ्रेंड रायगंज में थी, जो कि तीन किलोमीटर दूर है किससे, आपके पालमपुर विलेज से। इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई की अगर हम बात करें तो फ्रेंड्स येस, जो भी घरों में था वो ज़्यादातर इलेक्ट्रिक कनेक्शंस अवेलेबल था, ठीक है ना। कम्युनिकेशन की फ्रेंड्स कोई बात नहीं मिली थी। और टाउन जो है नियरेस्ट वो कौन सा है फ्रेंड्स, वो है शाहपुर, ठीक है। तो इस तरीके से आपको अगर लगता है कि भाई इसमें अब हम क्या डेटा फिल करें या हमारे को क्या कोई गाइडेंस मिल जाए, तो फ्रेंड्स इस तरीके से मैं आपको गाइडेंस प्रोवाइड कर देता हूँ। अल्टीमेटली आपको लिखना भी थोड़ा सा आएगा, बट आपको एक चैप्टर की जो अंडरस्टैंडिंग है वो आपको क्लियर होनी चाहिए, जिससे कि आप उसके आंसर आसानी से लिख सकें, ठीक है। नहीं, चलिए सेकंड कहता है modern farming method require more inputs which are manufactured in industry. कहता है तो क्या फ्रेंड्स ये बात बिल्कुल ठीक है? येस फ्रेंड्स, मैंने आपको पहले ही बताया था कि भैया उसमें बहुत सारे इनपुट्स लगते हैं, ठीक है जी। अगर आप लिखना चाहें तो लिख भी सकते हैं कि जैसे ट्रैक्टर्स किस लिए चाहिए होते हैं फ्रेंड्स, ट्रैक्टर प्लगिंग के लिए चाहिए होते हैं। हार्वेस्टर्स क्यों चाहिए होते हैं, हार्वेस्टिंग के लिए चाहिए होते हैं। थ्रेशर्स थ्रेशिंग के लिए चाहिए होते हैं, ठीक है ना। अ, बस यही आप इस तरीके की भी आप एग्जाम्पल्स अपने उसमें लिख सकते हैं, ठीक है ना। और भी बहुत सारे इक्विपमेंट्स होते हैं फ्रेंड्स जो चाहिए होते हैं, जैसे पंपिंग सेट हो गया इरीगेशन के लिए, ठीक है ना। अदर इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स आप बोल सकते हैं, मशीनरी हो गए, ठीक है ना। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप यहाँ पर लिख सकते हैं कि भाई ये आपका क्या बन जाते हैं, ये आपके इनपुट्स बन जाते हैं। थर्ड क्वेश्चन क्या कहता है आपका, how did the spread of electricity help farmers in Palampur, कि भाई जब से इलेक्ट्रिसिटी का सप्लाई हुआ उससे एकदम क्या चेंजेस आ गए। तो फ्रेंड्स देखिए बहुत सारे चेंजेस आए। देखिए जब इलेक्ट्रिसिटी नहीं थी तो वो क्या यूज़ करते थे, वो पर्शियन व्हील्स यूज़ करते थे, ठीक है ना। अगर आपके दादाजी वगैरह हैं घर पे, अगर आप उन लोगों से ये सब चीज़ें पूछेंगे कि भाई 1980 में किस तरीके से फार्मिंग होती थी, तो वो एग्रीकल्चर होता था, वो आपको उसमें गाइड कर सकते हैं, ठीक है। फिर दूसरी चीज़ क्या है कि पहले तो मैंने आपको ये बता दिया, फिर जैसे ही इलेक्ट्रिसिटी आई फ्रेंड्स तो उनका जो भी सारा कल्टीवेटेड एरिया था वो एक तरीके से बिल्कुल ट्यूबवेल्स वगैरह जो सबको समय पे पानी देना, वो सब चीज़ें एकदम टाइमली होने लगी थी, ठीक है ना। तो ये आप इंप्रूवमेंट देख सकते हैं इलेक्ट्रिसिटीज़ का, ठीक है ना। फिर डिफरेंट डिफरेंट तरह की इरिगेशन जो फैसिलिटीज़ है वो इंक्रीज़ हो गई थी, ठीक है ना। तो उससे क्या हुआ, जो भी आपकी फसलें हैं उसको समय पर पानी मिलने लगा, ठीक है, ये भी एक बेनिफिट है। फिर एक तरीके से जो पहले क्या होता था फ्रेंड्स, पहले जो था, पहले मानसून्स पर डिपेंड करते थे हमारे फार्मर्स। अब क्या होता है, उनको डिफरेंट टाइप्स को इरिगेशन फैसिलिटीज़ अवेलेबल होती है कि ड्रिप इरिगेशन है, ठीक है ना, या फिर स्प्रिंकल इरिगेशन है, तो ये सारी चीज़ अवेलेबल है, ठीक है ना। बहुत तरीके के इरिगेशंस होते हैं, तो अब उनको मानसून पर डिपेंड नहीं रहना, तो ये भी कहीं ना कहीं एक एडवांटेज हो गया, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं और फिर फ्रेंड्स वहाँ पर डैम्स वगैरह का कंस्ट्रक्शन हो गया, तो वो फास्टर हार्वेस्टिंग भी उसकी कर सकते हैं, ठीक है। तो बहुत सारे बेनिफिट्स है फ्रेंड्स, कुछ आप भी अपने हिसाब से भी देख सकते हैं, कुछ मैंने जो अपनी तरफ से आइडिया दिया है आपको, आप ये सब चीज़ें कंसीडर कर सकते हैं। फोर्थ क्वेश्चन क्या है, is it important to increase the area under irrigation, कि भाई जो भी आपका एरिया है अंडर इरिगेशन क्या उसको बढ़ाना ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स बेसिकली क्या होता है कि कुछ एरियाज़ ऐसे हैं जहाँ पर जो रेनफॉल है वो एडिक्वेट अमाउंट पर नहीं होती है। अब मैं आपको उसका एग्जांपल दे सकता हूँ कि भाई कहाँ कहाँ नहीं होती, जैसे कि कुछ some areas of Punjab, Rajasthan, ठीक है ना, डेक्कन और सेंट्रल इंडिया, कुछ ऐसे एरियाज़ हैं फ्रेंड्स जहाँ पर आपकी जो बारिश है वो एडिक्वेट नहीं होती है, ठीक है ना। तो इसका मतलब क्या होता है, वहाँ पर जो कल्टीवेशन करना होता है वो बहुत मुश्किल बन जाता है। तो उसी को इम्प्रूव करने के लिए क्या होता है कि भाई आपको इरिगेशन फैसिलिटीज़ की ज़रूरत पड़ती है, जिससे कि आप फिर क्या होता है, फिर एक क्रॉप से ज़्यादा भी आप उसमें उगा सकते हैं, ठीक है ना। जिससे आपका अंडर जो जैसे फ्रेंड्स आपको पता होगा राइस जो है हमारी वो ज़्यादा ज़्यादा बहुत ज़्यादा वाटर कंज्यूम करती है। तो कहीं ना कहीं अगर भाई आपने ऐसी जगह राइस को उगा दिया जहाँ पर वाटर का लेवल पहले ही कम है, तो कहीं ना कहीं फ्रेंड्स वो ग्राउंड वाटर से सारा पानी ले लेगा, तो कहीं ना कहीं फिर आपको ग्राउंड वाटर की इश्यूज़ भी क्रिएट हो सकते हैं। तो ये भी हम लोगों को ध्यान में रखना है, ठीक है ना। फिर आपको एक चीज़ और पता होगी फ्रेंड्स, जो मैंने आपको बताया था कि जो हाई यील्ड वैरायटी सीड्स होते हैं फ्रेंड्स, इनसे आपका आउटपुट तो इंक्रीज हो जाता है, पर फ्रेंड्स ये बहुत ज़्यादा पानी को कंज्यूम करके चलते हैं, ठीक है ना। आप ये सब चीज़ें अपने आंसर्स में इनकॉर्पोरेट करेंगे तो कहीं ना कहीं फ्रेंड्स आपको नंबर भी बहुत अच्छे मिल सकते हैं। कहता है construct a table on the distribution of land among the 450 families of Palampur, कि भाई मान लीजिए 450 यहाँ पर फैमिलीज रहती हैं, तो फ्रेंड्स मान लीजिए कुछ के पास तो लैंड नहीं है, तो उसको हम क्या बोलेंगे, लैंडलेस है। मान लीजिए लैंडलेस की संख्या कितनी हो गई, मान लीजिए 150 है, ठीक है। फिर मान लीजिए कि जो 240 फैमिलीज़ हैं वो स्मॉल फार्मर्स हैं, ठीक है ना। आपको पता है स्मॉल फार्मर्स ज़्यादा होते हैं। कितने हो गए आपके, 390 हो गए, तो बचे कितने, 60 फैमिलीज़। तो 60 फैमिलीज़ आप मान सकते हैं कि भाई ये मीडियम और लार्ज फार्मर्स हैं। तो इस तरीके से आप एक टेबल में अच्छी ब्यूटीफुल मैनर में कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं और ये आंसर को आप जवाब में दे सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। Why are wages for farm labourers in Palampur less than minimum wages, कि भाई जो भी वेजेस है पालम पालमपुर में वो क्यों है कम, क्यों? तो फ्रेंड्स उसके मैंने आपको रीज़न बताए थे कि भाई उनके पास कोई भी लैंड नहीं होती, ठीक है ना, तो वो सिर्फ एक तरीके से लेबर के वर्क पे ही डिपेंड होते हैं। तो जब उनके पास कोई और अदर सोर्स नहीं होता तो उनको एक्सप्लॉइट किया जाता है, मैनिपुलेट किया जाता है, ठीक है ना। अगर तीन सौ रुपये का दिहाड़ी का रेट है आपका तो आपको उनको डेढ़ सौ रुपये देते हैं, तो कहीं ना कहीं इस वजह से भी उनका पास जब काम नहीं होता तो उनके पास बार्गेनिंग पावर कम होती है। और फिर फ्रेंड्स जब कॉम्पिटिशन बढ़ जाता है, ठीक है ना, भाई मान लीजिए सौ जने हैं, वो सारे ही अनएम्प्लॉयड हैं और वो सब चले जाएँगे, मान लो उसको बीस जने ही चाहिए, ठीक है ना, तो वो सबसे कम वाले लोग को चूज़ कर लेगा कि भाई वो कोई कहेगा दो सौ रुपये लूँगा तो कोई कहेगा एक सौ पचास रुपये लूँगा, तो वो एक सौ पचास वालों को बुला लेगा, ठीक है जी। चलिए फिर कहता है कि जो सारे जो भी एग्रीकल्चर वर्कर होते हैं किससे होते हैं फ्रॉम, जनरली क्या होता है फ्रेंड्स, वो लो कास्ट से होते हैं, ठीक है ना। तो वो उनके पास इतना करेज नहीं होता कि वो अपने आप को बेचारे इवेल्युएट कर पाएँ कि भाई हम लोगों को क्यों इतना एक्सप्लॉइट किया जा रहा है, हम लोगों को एक्सप्लॉइट नहीं किया जाना चाहिए, ठीक है। चलिए, है ना। और जनरली और जो सबसे मेन और इम्पोर्टेंट पार्ट है फ्रेंड्स, जो एग्जांपल है वो क्या है कि भाई जनरली ये इलिटरेट होते हैं और इग्नोरेंट होते हैं, ठीक है ना, फार्म लेबरर्स, इस वजह से भी इनका जो एक्सप्लॉयटेशन होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। ठीक है जी, चलिए फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका कि जो in your region talk to two labourers, आप अपने रीजन, जिस भी रीजन से फ्रेंड्स आप बिलोंग करते हैं, आप दो लेबरर से बात कीजिए प्लीज़, ठीक है ना। फिर उनसे पूछिए कि भाई आ, कि आप कंस्ट्रक्शन साइट पे काम करते हैं तो आपको कितना वेजेस मिलता है, कितना कैश में मिलता है, कितना काइंड में मिलता है, ठीक है ना, और आपको क्या वो रेगुलरली मिलता है या आपके पास कोई उधारी किसी की है या नहीं, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स ये आपके पार्ट पर आंसर है, ठीक है। मैं रिक्वेस्ट आपसे करूँगा कि अगर आप लोग इसका आंसर लिखते हैं, कमेंट करते हैं, तो प्लीज़ आप अपना रीजन पूरा और अपना नाम के साथ उसको शेयर कीजिएगा, और मुझे अगर आपकी स्टोरी अच्छी लगती है तो मैं उसको अपने वीडियो में आपके नाम के साथ उसे पब्लिश कर सकता हूँ, ठीक है। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं आपका, what are the different ways of increasing production on the same piece of land, use examples to explain. मतलब क्या कहने का मतलब हुआ इसका कि भाई किस तरीके से आप प्रोडक्शन को बढ़ा सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपके पास पता है दो, दो मेथड है, या तो मल्टी क्रॉपिंग या फिर मॉडर्न फार्मिंग मेथड, ठीक है ना। तो हमारे पास दो मेथड थे और आपको दोनों मैंने बताया हुआ है कि मल्टी क्रॉपिंग पे जैसे कि आपने मान लीजिए ज्वार भी उगा दिया और बाजरा भी उगा दिया, ठीक है ना। तो आपने क्या किया, एक ही लैंड पर दो क्रॉप उगा दी। और मॉडर्न फार्मिंग मेथड में आपने हाई यील्ड वैरायटी यूज़ किए, ट्यूबवेल्स यूज़ किए, फर्टिलाइजर्स यूज़ किए, मशीन्स यूज़ की अपनी प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए, ठीक है। Describe the work of a farmer with one hectare land. अगर एक फार्मर के पास एक हेक्टेयर लैंड होता है तो उसको क्या-क्या चाहिए हो सकता है, ठीक है ना। तो एक फार्मर है तो फ्रेंड्स उसको बीज चाहिए हो सकते हैं, सीड्स, फर्टिलाइजर्स, पेस्टिसाइड्स, ठीक है ना। कुछ एक कुछ थोड़ा सा अमाउंट चाहिए होगा जिससे वो अपनी वर्किंग कैपिटल को कर सके मैनेज और उसे बोरो ना करना पड़े पैसा, ठीक है ना। एक उसको लैंड चाहिए, ठीक है ना, जहाँ पर वो अपने आ, काम करेगा एक, और बाकी वो अपना घर का हाउस होल्ड वर्क भी करता है। और बाद में अगर जब उसमें एग्रीकल्चर में काम नहीं होता तो वो क्या कर सकता है, नॉन फार्म एक्टिविटीज़ में भी वो अपना टाइम स्पेंड कर सकता है, ठीक है ना। तो बेसिकली जो नॉन फार्म एक्टिविटीज़ होती हैं फ्रेंड्स, मैं आपको बता देता हूँ कौन-कौन सी होती है। जैसे डेयरी हो गया, ठीक है ना, शॉपकीपिंग हो गया, ट्रांसपोर्टेशन हो गया, स्किल डेवलपमेंट सेंटर, आपने कंप्यूटर वगैरह के सेंटर खोल लिए, तो ये सब क्या आ जाता है आपका नॉन फार्मिंग सेंटर, एक तरीके से नॉन फार्मिंग सेक्टर के काम आ जाते हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन डिस्कस कर लेते हैं। कहता है how do the medium and large farmers obtain capital for farming. जो मीडियम और लार्ज, यहाँ पर स्मॉल की बात नहीं कर रहा, ठीक है, वो कह रहा है मीडियम और लार्ज वाले कैसे अरेंज करते हैं कैपिटल को। तो बेसिकली क्या होता है फ्रेंड्स, जो भी मीडियम और लार्ज फार्मर्स होते हैं वो अपनी जो सरप्लस होती है एक तरीके से फसल का, उसको क्या करते हैं, वो बेच देते हैं, ठीक है ना। और जो भी उनके पास अर्निंग होती है वो उसको सेव कर लेते हैं, या फिर किसी को स्मॉल फार्मर्स को पैसा देकर उनसे ब्याज ले लेते हैं, तो उनके पास ब्याज की भी इनकम आ जाती है, ठीक है ना।
इसी तरीके से वो पैसा कमा लेते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम डिस्कस कर लेते हैं। इसमें फ्रेंड्स ज़्यादा कुछ है नहीं, अगर आपको लग रहा है कि सर आप थोड़ा सा फास्ट है तो फ्रेंड्स आप थोड़ा सा वीडियो को रोक कर और प्लीज़ अपने पास, अ, आंसर्स को जो भी नोटिंग करें वो सबसे ज़्यादा मस्ट है, और आपके पास प्लीज़ कॉपी और पेन ज़रूर होना चाहिए, ठीक है ना। उ-, कि क्योंकि फ्रेंड्स ये कोई प्रवचन नहीं है कि बस आप आए सुन लिया और चले गए, ठीक है ना। कहीं ना कहीं फ्रेंड्स इसका आपको बेनिफिट मिलना चाहिए कि अगर आपको कल को अपने यंगर सिस्टर ब्रदर्स को भी पढ़ाना पड़े तो आप उनको पढ़ा सकते हैं, ठीक है। हमारा ये मोटिव होना चाहिए कि हमारे को जो नॉलेज है उसको हमारे को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना है, ठीक है। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो फ्रेंड्स आप अगर यहाँ तक सुन भी रहे हैं इसका मतलब क्या है, कहीं ना कहीं आपका इंटरेस्ट बनता है इस चीज़ों में। और अगर आप अपने शेयर्स करना चाहते हैं लोगों फ्रेंड्स के साथ तो आप इस वीडियो को प्लीज़ शेयर कीजिए, क्योंकि फ्रेंड्स नॉलेज अगर आप शेयर करेंगे तो आपकी नॉलेज बढ़ती है, ठीक है। एक पैसा है जो पैसा देने से फ्रेंड्स घट जाता है, बट नॉलेज जो है आप अगर शेयर करते हैं तो वो आपकी बढ़ती है, ठीक है ना। On what terms did Savita get a loan from Tajpal Singh? Would Savita's condition be different if she could get loan from the bank at low rate of interest? मतलब क्या हुआ कि भाई जब सविता ने बहुत लोन लिया कैसे तेजपाल से, तो उसने क्या किया, उसको 24% तक का ब्याज मांगा उससे 4 महीने का। तो ये तो फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट रेट है, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं अगर वो बैंक से पैसा लेती तो फ्रेंड्स उसको उसके पास मजदूरी नहीं करनी पड़ती, लो रेट पर उसको ब्याज मिल जाता, ठीक है ना। और कहीं ना कहीं उसको फिर जब वो सेविंग उसकी कर पाती तो आगे कुछ एक पोजीशन पर इस तरीके से वो पहुंच जाती कि उसको क्या करना पड़ता, आगे उसको ब्याज एक तरीके से नहीं देना पड़ता ज़्यादा और वही उसका अमाउंट सेव हो सकता था, ठीक है जी। Talk to some old residents, uh, in your region and write a short report. तो फ्रेंड्स ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। अब ये क्वेश्चन आपके लिए आ गया, ठीक है ना। तो I think अगर 14-15 क्वेश्चन है उसमें से अगर आपको एक दो क्वेश्चन करने पड़े जिसको मैंने आपको बता दिया, तो फ्रेंड्स इसी तरीके से आप ये लोग चीज़ें क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। कहता है what are the non farm production activities, जो मैंने आपको बताया था फ्रेंड डेयरी कि भाई वो ब्रीड कर सकते हैं बफेलोज को, काउस को, और उनका मिल्क क्या हो सकता है वो बेच सकते हैं, ठीक है ना। फिर क्या कर सकते हैं, मान लीजिए फ्रेंड्स कुछ जैसे कंप्यूटर ट्रेनिंग सेंटर, ठीक है ना, या TV repairing, mobile repairing centre, वो भी सब आप चीज़ ओपन कर सकते हैं। या फिर कोई स्मॉल स्केल मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री, जैसे कि भाई आप लोगों ने क्या किया कि भाई गुड़, गुड़ डाल दिया कि भाई गुड़, गुड़ बेच लेंगे आप, ठीक है ना। क्या कर सकते हैं आप, कर सकते हैं कि भाई आपने मान लीजिए रिक्शा वाला की वो बना लिया आपने ट्रांसपोर्टेशन में, ठीक है ना, टोंगा वाला भी आपने सुना होगा, ठीक है ना, अ, या ट्रैक्टर चला लिया, ट्रक चला लिया, बस ड्राइवर बन गए। तो फ्रेंड्स इस तरीके के आप डिफरेंट डिफरेंट काम हैं जो आप कर सकते हैं, ठीक है ना। और बाकी आप जिस रीजन से बिलोंग करते हैं आप लोगों ने सारी डिफरेंट चीज़ें देखी होंगी।
उस चीज़ का एक्सपीरियंस भी आप अपना यूज़ कर सकते हैं। जनरली आपको डिपेंड नहीं होना फ्रेंड्स मेरे ऊपर कि जो सर ने बता दिया वही ठीक है। फ्रेंड्स देखिए, आप मेरे से सिर्फ गाइडेंस ले सकते हैं। अल्टीमेटली अगर आप अपनी प्रैक्टिस करेंगे और अपनी तरफ से आप आंसर लिखेंगे तो इट्स बेटर फॉर यू, ठीक है ना। What can be done so that more non from non farm production activities can be started in villages. तो आप ऐसा क्या कर सकते हैं फ्रेंड्स, ज़्यादा से ज़्यादा अगर आप इंफ्रास्ट्रक्चर करेंगे, रोड्स बनेंगी, ठीक है ना, फिर ज़्यादा से ज़्यादा वहाँ पर आप एजुकेशन की फैसिलिटीज़ होनी चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा हेल्थ की फैसिलिटीज़ होनी चाहिए। अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा ये सारी चीज़ें करते हैं तो कहीं ना कहीं फिर क्या होगा आपका, वहाँ पर नॉन फार्म प्रोडक्शन एक्टिविटीज़ बढ़ जाएंगी, सिर्फ लोगों को एग्रीकल्चर पे ही डिपेंड नहीं रहना पड़ेगा, ठीक है ना फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स, इसी के साथ हमारा ये चैप्टर बहुत अच्छी तरीके से कंप्लीट हो गया है, ठीक है। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए friends all the best, God bless you all. मिलते हैं नेक्स्ट में, ओके।